मांडर विधानसभा सीट पर 23 जून को बाई इलेक्शन को लेकर कांग्रेस ने Shilpi Neha Tirkey को उम्मीदवार घोषित किया है। आपको बता दें कि इस वक्त हमारे साथ मौजूद है Shilpi Neha Tirkey जी। सीधा इनसे जुड़ते और जानने की कोशिश करते कि आखिर ये कितनी खुश है, जिस तरीके से पार्टी ने आप पर भरोसा दिखाया है, कितनी खुश है आप इसको लेकर?
बहुत खुशी है मुझे जिस तरह से पहले तो मैं हमारी माननीय सोनिया गांधी को और राहुल गांधी को, प्रदेश अध्यक्ष जी को और हमारे सभी राष्ट्रीय नेताओं को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ। ये अपॉर्चुनिटी उन्होंने मुझे दिया है, इतना बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ उन्होंने मुझे ट्रस्ट किया है। I am very thankful for it.
आपने पढ़ाई की बैंगलोर में, फिर आपने पढ़ाई की मुंबई में, आप कभी ऐसा सोचे थे कि आप राजनीति पे आएंगे? आपने जॉब भी किया है छः साल लगभग।
नहीं, मैंने कभी भी ऐसा नहीं सोचा था। बाबा अभी कभी नहीं सोचे थे, ना ही मेरे परिवार के लोग सोचे थे कि मुझे कभी राजनीति में आना पड़ेगा। किंतु जिस तरह से सिचुएशन अभी बना है, मुझे लगता है जिस तरह से उनके, मेरे बाबा के नाम पे ऐसा दाग लगाया गया है, मुझे लगता है it's a need of the hour कि मुझे आगे आना ही पड़ेगा और ये लड़ाई उनके लिए लड़नी पड़ेगी।
कितने भरोसा है मांडर के लोगों पर आपको, और क्यों देंगे आपको वोट?
बहुत भरोसा है उनके ऊपर, क्योंकि मेरे बाबा को उन्होंने अपने बेटा भाई के समान अभी तक देखा है, उन्हें उनकी आ, उनकी सहयोग किया है उन्होंने, तो आगे भी वो उनकी बेटी को अपनी बेटी मानकर हमें अपना प्यार दिखाएंगे, क्योंकि अभी तक जो भी बाबा करते आए हैं उनके लिए, उसी लड़ाई को मुझे उनके साथ आगे बढ़ाना है, मांडर के लोगों के साथ आगे बढ़ाना है।
BandhuTirkey लगातार शुरुआत से ही संघर्ष किए हैं, अपनी आवाज़ को उठाए हैं, लोगों तक पहुंचे। आप कैसे लोगों तक पहुंचेंगे?
लोगों तक देखिए, जो क्षेत्र है वहाँ के जो लोग हैं वो एक एक लोग बाबा को जानते हैं और बाबा एक एक लोग को नाम से जानते हैं। ये कोई आसान बात नहीं होता है इतने बड़े से क्षेत्र में एक एक इंडिविजुअल लेवल में लोगों से कनेक्ट करने का। तो ये समय लगेगा मुझे भी उस तरह का रैपो बिल्ड करने में, मगर ज़रूर मेहनत पूरी लगेगी मेरे से। परिवार का मेरे साथ सहयोग है, मेरे बाबा का मेरे साथ सहयोग है, तो ज़रूर मैं कर पाऊँगी।
ये फील्ड पूरा बिल्कुल अलग है, किस तरीके से लोगों से टैकल कीजिएगा, विपक्ष लोग से कैसे टैकल कीजिएगा, लोगों तक अपनी बात कैसे पहुंचाइएगा, क्योंकि लगातार आरोप प्रत्यारोप का भी सिलसिला तेज हो जाएगा। आपने खुद देखा होगा BandhuTirkey में जिस तरीके से आय से अधिक संपत्ति मामले में उनकी सदस्यता चली गई, किस तरीके को ये सब तमाम चीज़ों को टैकल कीजिएगा?
देखिए, हमने परिवार में बहुत सारी संघर्ष देखी है शुरू से ही। मेरे बाबा अभी तक पॉलिटिक्स में ऑलमोस्ट थर्टी इयर्स होता है उनको, तो मैंने मैंने उनसे बच मैंने उन्हें बचपन से राजनीति करते हुए देखा है, इस माहौल में मैं बड़ी हुई हूँ, काफ़ी कुछ मैंने उनसे सीखा भी है। भले मैं इस करियर में नहीं थी, मगर मुझे बहुत चीज़ों का तजुर्बा है और बाबा का साथ तो हमेशा रहेगा ही और Mander के लोग भी हमारे साथ हैं। वो आ, तो मुझे ऐसा नहीं लगता है कि बहुत डिफ़िकल्ट होगा।
बंधु दा ने बहुत सारा सपना देखा था, कैसे उस सपनों को साकार कीजिएगा और आपके भी कुछ सपने होंगे, उसको कैसे लेकर लोगों के बीच जाइएगा?
बिल्कुल, बाबा का बहुत सारा सपना था और उसी सपना को पूरा करने के लिए वो एक बेटी को बलिदान दे रहे हैं, बेटी को आगे ला रहे हैं इस लड़ाई में। और मैं पूरे सहमति से पूरे सहमति से इस लड़ाई को लड़ने के लिए तैयार हूँ, सभी के सहयोग से।
कितने कॉन्फिडेंट है Mander के लोगों के लिए?
कॉन्फिडेंस तो मुझे बहुत है, क्योंकि मुझे ये पता है कि जो उनका जो अभी तक Mander के लोगों का जंग है, बाबा ही ने लड़ा है, उनका जो वॉइस है वो बाबा ने ही आगे लाया है। तो मुझे लगता है इसी भरोसा के साथ हम उन आ, अपने क्षेत्र के लोगों पे भी प्यार एक, हम कर सकते हैं, उन, उनको एक्स, एक्सपेक्ट कर सकते हैं उनसे सपोर्ट।
मतलब BandhuTirkey को जितना जनता लोगों ने सराहा है, जितना प्यार किया है, आपको लगता है आने वाले समय में भी आपको भी लोग उतना ही प्यार करेंगे?
बिल्कुल बिल्कुल, अगर वही उसी तरीके से मैंने लोगों को अगर आ, उनके हक दिलाने के लिए मैं भी लड़ती हूँ तो बिल्कुल वो भी मुझे सहारेंगे। बिल्कुल।
धन्यवाद न्यूज़ बाइस्कोप से बात करने के लिए और आपको all the best.
Thank you, thank you, thank you.
तो हमारे साथ मौजूद थी अभी Shilpi Neha Tirkey. इनका साफ तौर पे कहना है कि इन्हें Mander के लोगों पर पूरा भरोसा है और जिस तरीके से BandhuTirkey ने बहुत सारे सपने देखे हैं, उस सपने को भी साकार करना है। कैमरा पर्सन विकास के साथ करिश्मा सिन्हा, बाइस्कोप, Ranchi.